हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसी चल रही पढ़ाई लिखाई? देखो, किसी कंपटीशन की जब हम तैयारी करते हैं ना, तो उसके लिए जरूरी है प्लानिंग, प्रॉपर गाइडेंस, स्ट्रैटेजी के साथ पढ़ाई करना। रैंडम पढ़ाई करके आप सेलेक्ट नहीं हो सकते, आपको एक सिस्टमैटिक ढंग से पढ़ाई करना पड़ेगा। आप रोज timetable मत बनाओ, डेली timetable मत बनाओ, बट आप एक short term long term goal बनाओ और डेली बेसिस पे वेरीफाई करो अपनी गोल को कितना कंप्लीट कर पा रहे हो, नहीं कर पा रहे हो तो किस वजह से नहीं कर पा रहे हो, इसको फाइंड आउट करो, इसको इंप्रूव करो, अपनी इफिशियंसी को डेली बेसिस पे बढ़ाओ। जब तक आप प्लानिंग के साथ, गाइडेंस के साथ तैयारी नहीं करेंगे तो रैंडम पढ़ के सिलेक्शन नहीं हो सकता है। देखो, तैयारी एक साल में भी होती है, छह महीने में भी होती है, चार महीने में भी होती है, बट हर टाइम फ्रेम के साथ एक अलग प्लानिंग, अलग पेस की जरूरत पड़ता है। और इसके लिए जरूरी है कि प्रॉपर गाइडेंस के साथ किसी बैच में एनरोल्ड होकर हम पढ़ाई करें। तो अगर आपने किसी बैच में एडमिशन लिया है, बहुत अच्छी बात है, उसको रिगरसली, रिलीजियसली फॉलो करिए। और अगर अभी तक आपने एडमिशन नहीं लिया है तो टीचर्स डे के ऑफ उपलक्ष्य में पीडब्ल्यू बहुत कम प्राइसेस में आपके लिए लेके आया। देखो, बहुत सारे बच्चे मेल और मैसेज करते रहते हैं कि सर हम अभी भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो भाई अभी भी फीस कम कर दी गई है। अब भी आप कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं और वो बैच ज्वाइन कर सकते हैं जो पूरे इंडिया में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट, सबसे ज्यादा इफिशियंट, सबसे ज्यादा रिजल्ट देने वाला बैच है। यकीन कि आप वन टू थ्री फोर कोई सा भी बैच लेते हैं, सारे बैचेस आपको फ्री मिलेंगे। कोई से भी अपने टीचर चूज करके आप उससे पढ़ाई कर सकते हैं, अपनी प्लानिंग को सेट करके। जेई अर्जुना, जेई लक्ष्य, नीट लक्ष्य और अर्जुना नीट के भी फास्ट ट्रैक कोर्सेज आ गए हैं। कोई सा भी फास्ट ट्रैक कोर्सेज लेते हैं, सभी सभी बैचेस आपको फ्री में मिलता है। देखो यार, पढ़ने के लिए आप यूट्यूब से भी पढ़ सकते हो, कहीं से भी पढ़ सकते हो, जहां पे आपका फ्रीक्वेंसी मैच करता है वहां पे पढ़िए, प्रॉपर पेस के साथ ईमानदारी से तैयारी करिए। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका सिलेक्शन, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है। तो फिर ऑल the best, बहुत जल्दी मिलते हैं रिजल्ट सेलिब्रेशन में। Thank you so much.